नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस पसंदीदा यूट्यूब चैनल में। जी हाँ मित्रों, Railway Group D की यानी एग्जाम शेड्यूल जारी हो चुका है, उसी को दृष्टिगत रखते हुए टुडे से हमारे Railway Group D 2022 एग्जाम को दृष्टिगत रखते हुए जीके जीएस के 25 सेलेक्टेड प्रश्नों की श्रृंखला रखी गई है, क्योंकि यह जो श्रृंखला है वो आप सभी के लिए एक एक प्रश्न सिलेक्शन दिलाने वाला है। मैं पूर्ण विश्वास दिलाता हूं आपको, यदि आप लोगों के द्वारा इस 25 प्रश्नों की श्रृंखला से यदि 15 से 20 भी आप प्रश्न करते हैं तो आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता है। जी हाँ मित्रों, तो यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के पश्चात पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि समय से लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और रेगुलर आपको 2 से 3 क्लासेज आपको प्रोवाइड की जा रही हैं मित्रों। तो जी हाँ, तो टुडे की वीडियो को आरंभ करते हैं। तो टुडे की वीडियो का सबसे अहम और सेलेक्टेड प्रश्नों की श्रृंखला का हमारा प्रथम प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी। सभी ऑप्शन को बेहतर तरीके से आपको रीड करना है और ऑप्शन को रीड करना है, प्रश्न को रीड करना है, क्योंकि सीबीटी एग्जाम आपका कंप्यूटर बेस्ड है, इसीलिए पूर्ण रूप से ध्यान रखना है कि कोई भी गलती नहीं करनी है। तो यहाँ से आपको सही आंसर लगाना है, ठीक है। तो यहाँ से जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन ए है, यानी कलकत्ता में जो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी वो रेगुलिंग एक्ट 1773 के अधीन की गई थी। और इसके अंतर्गत जो सबसे महत्वपूर्ण है कि इस एक्ट में जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त हुई थी उनका नाम क्या था, तो उनका नाम सर एलिजा इम्पे, जो क्या थी, प्रथम मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुई थी इस एक्ट के तहत, ठीक है। तो याद रखेंगे एक एक प्रश्न आपका सेलेक्टेड है और सिलेक्शन दिल। नेक्स्ट प्रश्न आपका, मूल अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बालकों के नियोजन से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित है? ऐसा कौन सा अनुच्छेद है, ठीक है। ऑप्शन को रीड करना है और बेहतर ढंग से आपको हाँ जवाब भी देना है। तो यहाँ से जो राइट आंसर है वो आपका डी है, यानी अनुच्छेद 24 जो है बालकों के जो मूल अधिकार होते हैं उनके नियोजन से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित होता, होता है, क्योंकि इस अनुच्छेद में 14 वर्ष से कम आयु वाले बालकों को जोखिम भरे कार्यों में लगाया जाता है। तो इससे आंसर आपका डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं। एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन को रीड करेंगे बेहतर ढंग से, ठीक है। तो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं, यहां से आपको सही आंसर लगाना है।
तो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के जो सदस्य होते हैं, रीड करेंगे हम, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य ये आपका होते हैं, ठीक है। और राज्य विधान मंडल के दोनों सदनों से निर्वाचित सदस्य ये नहीं होते हैं। सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं और दिल्ली और पांडिचेरी के विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, ठीक है। तो एक तीन चार यानी कि आंसर आपका डी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। यहाँ से यानी राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं जो दिए हुए हैं एक तीन और चार में, वो आपके करेक्ट हैं, ठीक है। और किस अनुच्छेद के तहत सदस्यों की होते हैं, तो यदि अनुच्छेद की बात की जाएगी तो अनुच्छेद चौवन के तहत, ठीक है, याद रखेंगे कौन सा अनुच्छेद है, अनुच्छेद चौवन के तहत। अगला प्रश्न आपके लिए नेक्स्ट है, संसद के किसी सदन में मुख्य विपक्षी दल की मान्यता प्राप्त करने के लिए उस दल के कितने सदस्य होने चाहिए, यानी कि जितना पक्ष मजबूत होता है सत्ता पक्ष का उतना ही विपक्षी का होता है, तो कितने सदस्य होने चाहिए उस विपक्षी दल के लिए। ऑप्शन को रीड करेंगे। एक एक प्रश्न आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लाइक शेयर करते चलेंगे। तो विपक्षी दल के लिए सदस्य होने चाहिए, यानी एक बट्टे सदन के जो कुल सदस्य हैं ना उसके एक बट्टे दसवां भाग होना चाहिए विपक्षी दल के सदस्य, ठीक है। जिसमें से याद रखने हैं लोकसभा में, लोकसभा में होने चाहिए यानी सदस्यों की संख्या आपकी पचपन, और राज्यसभा में इनकी जो विपक्षी दल की संख्या होनी चाहिए वो याद रखेंगे, वो होनी चाहिए आपकी पच्चीस, ठीक है। इतना याद रखना है क्योंकि कई बार आपके लिए प्रश्न बना है तो ये होना आवश्यक है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, प्रधानमंत्री की नियुक्ति का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया, यानी प्रधानमंत्री की जो नियुक्ति होती है वो किस संविधान के अनुच्छेद के तहत होती है, ठीक है। अनुच्छेद दिए हुए हैं आपके सामने, ऑप्शन में बेहतर तरीके से रीड करेंगे। तो यहां से जो राइट आंसर है यानी कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति अनुच्छेद के अंतर्गत की जाती है, अनुच्छेद पिचहत्तर। आंसर आपका बी करेक्ट हो जाएगा। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है, तो यह प्रश्न बनेगा, तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। यह भी आपको ध्यान रखना है क्योंकि छोटे-छोटे प्रश्न हैं और छोटे-छोटे प्रश्न आपको कई बार घुमा देते हैं। किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति के द्वारा। अगला प्रश्न आपके लिए, लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? यानी लोकसभा का जो प्रथम आम चुनाव हुआ था वो कब हुआ था? तो यहां से आप ऑप्शन को रीड करेंगे।
हाँ, तो यहाँ से जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन बी में है, उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। प्रारंभ कब से हुआ? यदि ये प्रश्न बनेगा कि लोकसभा का पहला चुनाव प्रारंभ हुआ था तो याद रखना है आपको 25 अक्टूबर, 25 अक्टूबर 1951 से ये आरंभ हुआ था और 21 फरवरी, याद रखना है 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक ये जो चुनाव है चला था, यानी कुल चार महीने चला था ये चुनाव चला था। कितने माह चला था? चार माह चला था। और जिसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो जी वी मावलंकर थे, ठीक है, लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष चुने गए थे। अगला प्रश्न आपके लिए, जिला, जिला न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? जिले में जो न्यायाधीश होते हैं, न्यायालय होते हैं, उनमें न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन में दिए हैं आपके सामने। तो यहाँ से जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल के द्वारा की जाती है। किस अनुच्छेद के तहत की जाती है? यदि ये प्रश्न बनेगा तो आपका जवाब आएगा, ठीक है, अनुच्छेद के तहत की जाती है तो दो सौ तैंतीस के सेकंड अनुच्छेद के तहत ये नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा जिले के न्यायालयों के न्यायाधीशों की, ठीक है। अगला प्रश्न आपका, निम्न में से कौन राज्य सूची में शामिल विषय है? ऐसा कौन सा विषय है जो राज्य सूची में शामिल है? जिसमें ऑप्शन दिए गए हैं आपको, ऑप्शन रीड करेंगे और आंसर आप सही तरीके से लगाएंगे। तो एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है मित्रों। जी हाँ, प्रश्नों की श्रृंखला पसंद आ रही है, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक और शेयर करते चलें। तो यहां से जो राइट आंसर है, यानी कि ऐसा कौन सा विषय है जो राज्य सूची में शामिल है, वो आपका आंसर ए है, रेलवे पुलिस, जो कि आपके किस में शामिल है? राज्य की सूची में शामिल है, इतना याद रखेंगे। बाकी जो दिए हुए हैं निगम कर और जनगणना कर या जनगणना कर जो दिया हुआ है, ठीक है, ये संघ की सूची में शामिल है। किस सूची में शामिल है ये? संघ सूची में, याद रखना है इतना। एवं जो है डी ऑप्शन में है आर्थिक एवं सामाजिक नियोजन है, यह जो शामिल है वो समवर्ती सूची में, ठीक है, समवर्ती सूची में ये शामिल है, ये भी आपको ध्यान रखना है। एक एक प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन विश्व का नवीनतम राष्ट्र है? कौन सा जो राष्ट्र है विश्व का नवीनतम राष्ट्र है? ऑप्शन को रीड करेंगे और जवाब देंगे आप।
तो यहाँ से जो राइट आंसर है, यानी ऑप्शन में जो दिया हुआ विश्व का नवीनतम जो राष्ट्र है वो आपका दक्षिणी सूडान, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दक्षिणी सूडान है जो कि 9 जुलाई, कितने जुलाई को? 9 जुलाई याद रखेंगे 2011, 9 जुलाई 2011 को सूडान से अलग होकर नवीनतम राष्ट्र बन गया था, ठीक है। यदि इसकी राजधानी की बात करेंगे, दक्षिणी सूडान की जो राजधानी क्या है, यहाँ से यदि एक प्रश्न बनेगा तो आपका जवाब दो होगा जुबा। दक्षिणी सूडान की राजधानी क्या है? जुबा है, ठीक है। और यह संयुक्त राष्ट्र संघ का क्या है? एक सौ तिरानवे देश है। कौन सा देश नंबर का देश है? एक सौ तिरानवे वाह, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, भारत में राष्ट्रीय आय को मापने के लिए प्रयोग किया जाने वाला आधार वर्ष, यानी किस वर्ष को आधार मान करके भारत में जो राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है या मापी जाती है, ठीक है। ऑप्शन को रीड करेंगे, एक एक प्रश्न एक एक ऑप्शन आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ से आपका जो राइट आंसर होगा, तो यहाँ से जो राष्ट्रीय आय के मापने का आधार माना जाता है भारत में, वह आपका वर्ष 2011-12 को माना जाता है, यानी आंसर आपका सी होगा। यहाँ से आंसर क्या होगा? सी होगा। और इसे जो लागू किया गया था या तैयार किया गया था जनवरी 2015, ठीक है, जनवरी 2015, ठीक है, जनवरी 2015 में केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी सीएसओ की अनुशंसा पर अपनाया गया है, ठीक है। तो राष्ट्रीय आय की गणना का जो आधार वर्ष है वो कौन सा है? 2011-12 वर्ष, ठीक है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न आपके लिए, निम्न में से कौन मुद्रा आपूर्ति मापने का सबसे तरल माप है, ऐसी यानी कि सबसे तरल माप कौन सी है जिसके द्वारा मुद्रा आपूर्ति मापी जाती है? तो यहां से जो राइट आंसर होगा, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी एम वन, ठीक है। एम वन जो है मुद्रा आपूर्ति की मापने की सबसे तरल यूनिट है या माप है, ठीक है। यदि इसके घटते क्रम की बात करेंगे तो याद रखना है आपको M one, M two, M three, M four, ये आपको क्रम याद रखना है क्योंकि कई बार सीक्वेंस भी आ जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका, भारत में अधिकांशतः बेरोजगारी है, यानी अपने भारत में जो अधिकांशतः जो बेरोजगारी है वो किस प्रकार की है? ऑप्शन में दिया हुआ है, यहाँ से जो आपको राइट आंसर बताना है, ठीक है। एक एक प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है, प्रश्नों की श्रृंखला समझ आ रही है, सीरीज समझ आ रही है मित्रों, तो लाइक शेयर कर देंगे। तो भारत में जो अधिकांशतः बेरोजगारी का जो रूप है वो आपका क्या है? संरचनात्मक है, यानी आंसर आपका होगा डी ऑप्शन बिल्कुल से करेक्ट। क्यों? क्योंकि हमारा जो भारत है वो विकासशील देश है, और विकासशील देश है जिसके कारण क्या होता है, इसकी अर्थव्यवस्था में क्या होता है, लगातार परिवर्तन होते रहते हैं और वो परिवर्तन होते हैं संरचनात्मक, इसलिए अधिकांश बेरोजगारी जो है किस प्रकार की होती है, वो संरचनात्मक होती है, ठीक है। आंसर डी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा।
अगला प्रश्न आपके लिए, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई थी? नाबार्ड की जो स्थापना की गई थी वो किस पंचवर्षीय योजना के तहत की गई थी या अंतर्गत की गई थी? तो यहाँ से आपका राइट आंसर, तो यहाँ से जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी, छठी पंचवर्षीय योजना के तहत की गई थी। कब की गई थी यदि प्रश्न बनेगा तो 1980 से 85 को राष्ट्रीय कृषि ग्रामीण यानी कि नाबार्ड की स्थापना की गई थी, याद रखेंगे। और किस समिति की अनुशंसा पर की गई थी तो उस समिति का नाम बताना है, तो पूछा जाएगा तो शिव रमन समिति, ठीक है, कौन सी है? शिव रमन समिति की अनुशंसा पर इसकी स्थापना की गई थी नाबार्ड की, ठीक है। और यदि इसके मुख्यालय की बात की जाएगी तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? मुंबई में, इतना याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से किस प्रदेश में सोयाबीन कृषि के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र है? सोयाबीन कृषि के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र में पाई जाती है, इस तरह भी प्रश्न बन सकता है, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो राइट आंसर होगा, देखिए सर्वाधिक सोयाबीन कृषि के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र जो है वो आपका एमपी यानी कि मध्य प्रदेश है, आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। यदि क्रम की बात करेंगे तो पहले नंबर पर आपका आपका आता है मध्य प्रदेश, ठीक है। यदि पूछा जाता है कि सबसे अधिक सोयाबीन कहाँ पर पाई जाती है, और दूसरे नंबर पर आपका आता है महाराष्ट्र, यानी ये दूसरे नंबर पर आता है, ठीक है। तीसरे नंबर पर आता है राजस्थान, याद रखना है आपको कृषि सोयाबीन में लेकर के, ठीक है, तीसरे नंबर का राजस्थान है। और यदि भारत की बात करेंगे तो भारत का जो स्थान है वो विश्व में कौन सा है? पांचवा, ठीक है। भारत के स्थान की बात करेंगे सोयाबीन को लेकर के तो भारत का जो विश्व में स्थान है वो पांचवा स्थान है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके लिए, स्वतंत्र भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? यानी स्वतंत्र भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी, तो यहाँ से आपका राइट आंसर क्या होगा? एक एक प्रश्न इंपॉर्टेंट है आप सभी के एग्जाम को दृष्टिगत रखते हुए, तो वीडियो को लाइक शेयर तो बिल्कुल से करेंगे ही मित्रों। तो यहाँ से जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन बी है, यानी स्वतंत्र भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा जो की गई थी वो 1948। यदि एक्चुअल डेट पूछी जाएगी तो आप जवाब देंगे 6 अप्रैल, ठीक है, 6 अप्रैल 1948 में, याद रखना है 6 अप्रैल 1948 में जो उस समय के तत्कालीन उद्योग मंत्री थे डॉक्टर श्याम प्रसाद मुखर्जी के द्वारा की गई थी। किनके द्वारा की गई थी? डॉक्टर श्याम प्रका-, प्रसाद मुखर्जी के द्वारा, ठीक है। अगला प्रश्न आपका, निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है, यानी कि डायरेक्ट टैक्स कौन सा है इनमें से, ठीक है।
तो यहाँ से जो राइट आंसर है पूछा गया है प्रत्यक्ष कर यानी कि डायरेक्ट टैक्स है इसमें से। अब देखिए सबसे पहले तो यह जान लीजिए कि डायरेक्ट टैक्स क्या होता है, यानी कि प्रत्यक्ष कर क्या होता है, ठीक है। यानी ऐसा कर होता है या जो सीधे करदाता से संबंध रखता है, ठीक है, सीधे रूप से करदाता से संबंध रखेगा वो आपका प्रत्यक्ष कर होता है। तो यहाँ से जो आंसर है वह सबसे पहले चर्चा करेंगे तो आंसर आपका हो जाएगा सी, यानी कि संपदा कर, ठीक है। संपदा कर आपका क्या है, प्रत्यक्ष कर है। और प्रत्यक्ष कर की यदि बात करेंगे तो जैसे आयकर है आपका जो सीधे करदाता से संबंध रखता है, ठीक है, संपदा कर है, कॉर्पोरेट कर है, पूंजीगत कर है, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं, प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत। जबकि अप्रत्यक्ष कर यानी जो सीधे तौर से संबंध नहीं रखता है, ठीक है, किससे, तो इसमें जो आता है वो चुंगी कर है, बिक्री कर है और जीएसटी, ठीक है, याद रखेंगे। अप्रत्यक्ष में, अप्रत्यक्ष में कौन कौन से आते हैं, चुंगी, बिक्री कर, जीएसटी आदि, ठीक है, याद रखेंगे ये भी। अगला प्रश्न आपका नेक्स्ट है आपका निफ्टी से संबंधित है, यानी निफ्टी जो है वो संबंध रखती है, यहां से आपको जवाब देना है। एक एक प्रश्न आप सभी के लिए इंपोर्टेंट है, बिल्कुल से पूर्ण विश्वास है मित्रों कि यदि आप लोगों के द्वारा 15 से 20 यदि प्रश्न किए गए तो GROUP D में आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता, ठीक है, क्योंकि इस तरह के प्रश्न आप सभी के लिए एग्जाम में बनने वाले हैं, उन्हीं को तैयार किया गया है इस सीरीज में। तो यहाँ से जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन डी है, यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज सूचकांक जो है निफ्टी से संबंध रखता है। यदि बात करेंगे कि निफ्टी की स्थापना हुई थी उस किस वर्ष हुई थी, यदि वर्ष की बात की जाएगी तो आपको जवाब देना है 1986 में। 1986 में निफ्टी की स्थापना की गई थी, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, राजस्व घाटे की अपेक्षा राजकोषीय घाटा सदैव रहेगा, यानी जो राजस्व घाटा होता है उसकी अपेक्षा राजकोषीय घाटा सदैव ही रहेगा। तो यहां से आंसर होगा, ऑप्शन को रीड करेंगे। सबसे पहले देखिए, यदि आपसे कोई आंसर नहीं बन रहा है तो एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार प्रश्न को आपको बेहतर तरीके से समझना है। यदि प्रश्न समझ लिया तो आधा प्रश्न सॉल्व हो जाता है, उसके पश्चात आधा आपके विवेक के अकॉर्डिंग सॉल्व हो जाता है, यानी आंसर आपका करेक्ट जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा। क्या रहता है, अधिक ही रहता है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, सुपर 31 यानी कि 301 किससे संबंधित है? सुपर 301 किससे संबंधित है?
तो सुपर 301 जो संबंध रखता है वो एक मुक्त व्यापार में अवरोध से, यानी कि आंसर आपका क्या हो जाएगा? आंसर आपका डी हो जाएगा यहाँ से करेक्ट, ठीक है। मुक्त व्यापार में अवरोध से रखता है, ठीक है, जो या इसे अन्य नाम से जाना जाता है तो स्पेशल 301 जो कि अमेरिकी व्यापार एवं प्रतिस्पर्धा अधिनियम 1988 की एक धारा है, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, कर्क रेखा निम्न में से किस राज्य से गुजरती है? कर्क रेखा जो है ऑप्शन में दिए गए हैं, तो इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग ध्यान रखना है कौन से राज्य से गुजरती है। तो ये याद रखेंगे कर्क रेखा जो है साढ़े तेईस डिग्री, कितने डिग्री? साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश से होकर के, यानी कि भारत के यदि राज्यों की बात की जाएगी तो कुल आठ राज्यों से होकर के गुजरती है, ठीक है। और उन्हीं आठ में से यहाँ से ऑप्शन में आपको देखना है, तो यहाँ से जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी है, यानी कि झारखंड। उन आठ राज्यों के नाम कौन कौन से हैं तो ये ध्यान रखना है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम है, ठीक है। और यहाँ से एक और जो प्रश्न बनता है कि ऐसी नदी है कौन सी जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, उस नदी का नाम बताना है भारत में, तो उस नदी का नाम है माही नदी, ठीक है। माही नदी भारत में जो कि कर्क रेखा को दो बार काटती है, याद रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, व्हीलर द्वीप का नया नाम है, यानी कि जो व्हीलर द्वीप है उसका नया नाम क्या है? चलिए यहां से आपको आंसर देना है। पर्याप्त समय दिया जाता है ऑप्शन को रीड करने के लिए भी मित्रों और प्रश्न को समझने के लिए भी, ठीक है। तो व्हीलर द्वीप का जो नया नाम है वो नया नाम है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, यानी अब्दुल कलाम द्वीप, ठीक है। अब्दुल कलाम द्वीप जो कि व्हीलर द्वीप का नया नाम रखा गया है, किसके द्वारा रखा गया है? उड़ीसा सरकार के द्वारा, ठीक है, जिसे 2 सितंबर उड़ीसा सरकार के द्वारा 2 सितंबर 2015 को, ठीक है, इन्हें इनके नाम पर डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के द्वीप के नाम पर रखा गया, यानी अब्दुल कलाम द्वीप, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके लिए, नेक्स्ट है आपका जोजिला दर्रा जोड़ता है, यानी कि जो जोजिला दर्रा है वो जोड़ता है, ठीक है। ऑप्शन को रीड करेंगे तो याद रखना है। सबसे पहले ये मैं आपको बता देता हूं कि जोजिला दर्रा कहां पर है, तो ये हिमालय पर्वत का पश्चिमी भाग है जो पंजाब हिमालय में है, ठीक है। तो यह जो जोड़ता है, यानी कि जोजिला दर्रा जोड़ता है, जो जोड़ता है वो श्रीनगर और लेह को, यानी कि आंसर आपका ए बिल्कुल से करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपके लिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में दम्फा टाइगर रिजर्व स्थित है? दम्फा टाइगर रिजर्व स्थित है, ऐसा कौन सा राज्य है? ऑप्शन को रीड करेंगे क्योंकि एक एक प्रश्न आपके लिए इंपोर्टेंट है, ठीक है। तो दम्फा टाइगर रिजर्व किस में स्थित है राज्य में, ठीक है। तो यहाँ से आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर आपका आ जाएगा ऑप्शन सी की ओर। दम्फा टाइगर रिजर्व जो स्थित है वो कहाँ पर है? मिजोरम में है, ठीक है। यदि स्थापना की बात करेंगे तो इसकी स्थापना कब हुई थी, किसकी? दम्फा टाइगर रिजर्व की, तो उन्नीस सौ पिचासी में। यदि यहाँ से प्रश्न बनेगा तो ठीक है, कितने में हुई थी? उन्नीस सौ पिचासी में हुई थी। लेकिन इसे टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था, टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है, ये ध्यान रखना है। पिचासी में इसकी स्थापना, चौरानवे में इसको क्या किया गया था? टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। और वर्तमान में कहें या अब कहें कि मिजोरम का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है कौन सा? दम्फा टाइगर रिजर्व, ठीक है। अगला प्रश्न आपके लिए, प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? प्रायद्वीप कहें या दक्षिणी भारत की कहें, ठीक है, याद रखना है आपको। तो प्रायद्वीप भारत की सबसे जो लंबी नदी है वो आपको ऑप्शन में देखनी है और जवाब देना है। तो यहाँ से जो राइट आंसर होगा, यानी प्रायद्वीप कहें या दक्षिणी भारत की सबसे लंबी नदी है वो आपकी गोदावरी। आंसर बी यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, आंसर बी आपका यहाँ से करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और इसकी कुल लंबाई की बात करेंगे कि गोदावरी की कुल लंबाई होती है तो चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, ठीक है, इसकी कुल लंबाई है, इतना याद रखना है आपको यदि पूछा जाएगा। और कहाँ से निकलती है तो महाराष्ट्र में जो नासिक जिला है उसके त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी से ये निकलकर पूरब से पश्चिम में बहती है, ठीक है। किस पहाड़ी से निकलती है? त्र्यंबकेश्वर, ठीक है, पूरब से पश्चिम में ये बहती है, याद रखेंगे। पूछा जाता है कि किस ओर प्रवाहित होती है तो पूरब से लेकर के पश्चिम की ओर इसे प्रवाहित होती है, ठीक है। और इसे अन्य नाम से भी जाना जाता है, जैसे दक्षिणी भारत की गंगा है, दक्षिणी गंगा है, या फिर वृद्ध गंगा भी इसी को कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? वृद्ध गंगा, याद रखेंगे। तो उम्मीद करते हैं मित्रों टुडे की श्रृंखला के टॉप मोस्ट सेलेक्टेड 25 प्रश्नों की श्रृंखला आपको पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आए तो मोर देन लाइक और शेयर करेंगे। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी को नमस्कार है।